मां लक्ष्मी किस रूप में आपके घर आएंगी? दिल से चुनिए कोई एक कछुआ। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। हमारी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि आपके मन की जितनी भी इच्छाएं हैं वो सब पूरी हो जाएं, आपको वो सब कुछ मिले जो आप ज़िंदगी में चाहते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो आज आपके लिए लेकर आए हैं दोस्तों कि माँ लक्ष्मी आपके घर किस रूप में आएंगी, कब आएंगी, कैसे आएंगी। आपके इस मन के सारे सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो सबसे पहले आपको एक पाइल चूज़ कर लेना है। दो कछुआ की तस्वीरें हैं आपके सामने, पहल नंबर वन, नंबर टू। तो आप कोई भी पहला वाला कछुआ या दूसरा, आपको जो अच्छा लगे वो ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं और देख लेते हैं माँ लक्ष्मी की कृपा किस तरह से आपके ऊपर बरसने वाली है और आपको क्या करना चाहिए। ऐसे छोटे उपाय बता दें बहुत आसान से, जिनकी वजह से आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बरसे। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल पर नए हैं और आपका मन करता हो तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अब जिस किसी ने भी चुना है पाइल नंबर वन को, पहला वाला कछुआ की तस्वीर जिसने भी चुनी है उनके लिए देख लेते हैं टैरो कार्ड क्या मैसेज लाए हैं। दोस्तों, टैरो कार्ड बता रहे हैं कि आपके घर में थोड़ा सा कहीं कुछ प्रॉब्लम, कुछ ऐसी समस्या है जिसकी वजह से माँ लक्ष्मी की कृपा आपको नहीं मिल पा रही है। आपको सबसे पहले अपने घर के कोने साफ करना है। आपके घर के कोने साफ नहीं हैं, आपको अपने घर के कोनों की सफाई करनी है। उत्तर पूर्व कोना जो भी है, ईशान कोण जो होता है, उसे पूरी तरह से आपको साफ सुथरा रखना है। आप पूजा स्थल भी वहाँ बना सकते हैं। आपके घर का उत्तर पूर्व कोना आपको साफ रखना है। विशेष तौर पर घर में जाले आदि नहीं लगे हों, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। घर में जब भी पोंछा लगाएं तो उसमें आप समुद्री नमक डालकर लगाएं ताकि निगेटिविटी दूर हो। आपके घर में पूजा के स्थान पर आपको इत्र का छिड़काव करना है। अगर आप फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे हैं, आपको पैसों की दिक्कत समझ में आ रही है बहुत दिनों से, और आप ऐसा सोचने लगे हैं कि पूजा पाठ करने से कुछ नहीं होता और आप ईश्वर से अपनी दूरी बना रहे हैं, कहीं ना कहीं आप उन्हें दोष देते हैं, अपशब्द बोलते हैं, आपके मन में विचार भावनाएं आती हैं कि ये सब मेरे साथ क्यों हो गया है, अब मुझे भी भगवान पर भरोसा नहीं करना है। इस तरह से अगर आप कर रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं। ऐसे करके आप निगेटिविटी को और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। तो आप अगर चाहते हैं कि ये मुश्किल समय कट जाए अच्छे से और आपके घर में आपके जीवन में जो भी जो भी निगेटिविटी है वो चली जाए और माँ लक्ष्मी की कृपा आपको मिल जाए तो आपको क्या करना है? आपको बस यही करना है कि पॉजिटिव रहना है। माता रानी की अच्छे से पूजा अर्चना करें, धूप बत्ती ज़रूर जलाएँ। माता को धूप बहुत पसंद है, इत्र बहुत पसंद है, उनकी पूजा में इत्र का प्रयोग ज़रूर करें। अपने घर में भी आप पोछा लगाते समय इत्र का छिड़काव करें और जहाँ भी आप पूजा करते हैं, पूजा करते समय माता रानी को इत्र अर्पित करें। माता रानी बहुत जल्दी प्रसन्न होती हैं। घर में कभी भी पानी को बेकार में बहने ना दें। पानी को बहाना बोलते हैं कि सुख समृद्धि बह रही है, इस तरह से आप अपने घर की धन दौलत को बहा रहे हैं तो पानी को नहीं बहाना चाहिए। अगर कोई नल लीक हो रहा है तो उसे आप सबसे पहले ठीक कराएँ। पूजा करते समय पूरी श्रद्धा भक्ति से सबसे पहले आप अपने जीवन में से आलस्य का त्याग करें। अगर आपको असफलता मिल रही है बहुत दिनों से तो आप सबसे पहले आलस्य का त्याग करें और सुबह उठकर पूजा भक्ति करें, स्नान ध्यान करके माता रानी की भक्ति करें, पूजा करें। खास तौर पर जहाँ आप तुलसी रखे हुए हैं वहाँ पर आप दीपक जलाएं, साफ सफाई रखें, वहाँ पर भी साफ सफाई रखें। आप तुलसी के पास दीपक लगाएं, जहाँ आप पीने का पानी रखते हैं वहाँ पर भी साफ सफाई रखें और उसको साफ करते रहें। उस बर्तन को जिसमें आप पीने का पानी रखते हैं, आप दोनों समय दीपक जला सकते हैं। दोनों समय नहीं तो आप शाम के समय दीपक जरूर जलाएं। शाम को माता रानी के मंदिर में, अपने घर के मंदिर में धूप बत्ती जरूर करें। ये सब कार्य करने से आप देखेंगे कि बहुत जल्द माता रानी की कृपा आपके ऊपर बरसने लगी है। आपके जीवन की सारी मुश्किलें दूर होने लगेंगी। जैसा आप सोचते हैं, जैसा आप चाहते हैं, वो सब कुछ आपको मिलना शुरू हो जाएगा। आप अपने मन में पूरी तरह से श्रद्धा भक्ति से आप उनकी पूजा पाठ करें। देखिए, जब आप पूजा पाठ कर रहे हो तो किसी भी तरह का शोरगुल ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखें, ताकि जब भी आप मंत्र चैंटिंग करते हैं तो वो आप मन लगाकर कर सकें। पूरे मन लगाकर आप श्रद्धा भक्ति से, पूरे भाव भक्ति से माता रानी की सेवा पूजा करें। उनकी कहते हैं आशीर्वाद आपको ज़रूर मिलेगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और जो छोटे-छोटे उपाय बताए हैं पूरी श्रद्धा के साथ आप करते हैं तो आपको बहुत जल्दी उसका फल ज़रूर मिलेगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। अब जिस किसी ने भी चुना है सेकंड नंबर का कछुआ, उनके लिए टैरो कार्ड क्या मैसेज लाए हैं, उनके घर में माँ लक्ष्मी किस रूप में आने वाली हैं, तो आपको बता दें कि आपके घर में माता लक्ष्मी बहुत जल्द आने वाली हैं, किसी मेहमान के रूप में आ सकती हैं, किसी कन्या के रूप में आ सकती हैं, या तो फिर आपके घर में बहू बेटी के रूप में भी आ सकती हैं। किसी की भी विवाह संबंध होगा और आपके घर में बहू आएगी, वो लक्ष्मी के रूप में आएगी, उसका पूरा मान सम्मान करें, आदर सत्कार करें। आपके घर में कभी मेहमान आता है तो वह दुखी होकर ना जाए, वो खुश होकर जाए, ऐसा आपको घर का माहौल बनाकर रखना है। घर में कलह कलेश ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखना है दोस्तों। घर में शांति बनाकर रखेंगे तभी माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसेगी। माता बहुत दयालु हैं, अपने बच्चों को कभी अकेला नहीं छोड़ती हैं। तो कभी अपने मन में ऐसी भावना ना लाएं, बस ये सोच लें कि अगर परेशानियों का समय है, मुश्किलों का समय है, तो ये आपकी परीक्षा की घड़ी है। माता रानी ईश्वर परीक्षा ले रहा है और कोई भी समय शाश्वत नहीं रहता, कोई परिस्थितियां शाश्वत नहीं रहती हैं। कोई समस्या इतनी बड़ी नहीं हो सकती है जिसे आप पार ना कर सकें। उस ईश्वर से हाथ जोड़कर उनसे पॉजिटिव एनर्जी लें और उनसे हिम्मत लें। उनसे हमेशा यही प्रार्थना करें कि हे भगवान, मुझे इतनी हिम्मत दो कि मैं ये सारी समस्याओं को हल कर सकूं। और इस तरह से खुद को अगर आप समर्पित कर देते हैं और पूरी श्रद्धा भक्ति से माता रानी की भक्ति करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, सुबह शाम घर में धूप बत्ती करते हैं, दीन दुखियों की मदद करते हैं, दान पुण्य करते हैं, तो आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता है। जो भी अभी समय चल रहा है, जो परिस्थितियां आपकी अभी आप फेस कर रहे हैं, तो आप बिल्कुल भी अपने मन को कमज़ोर ना बनाएं, मनोबल को गिरने ना दें। हमेशा बस माता रानी की भक्ति करें और कोशिश करें कि आप पॉजिटिव रहें। बहुत निगेटिविटी आपके चारों तरफ है, ऐसा दिख रहा है, टैरो कार्ड बता रहे हैं कि निगेटिविटी बहुत ज़्यादा है। मन में विचार, सकारात्मक विचार नहीं आते, हमेशा नकारात्मक ही विचार आते हैं। कोई भी काम करने जा रहे हैं उसके पहले आप शंका कर लेते हैं, ये काम बनेगा या नहीं बनेगा। समझ लीजिए कि आपने कोई भी काम शुरू करने का सोच रहे हैं तो आप ये सोचते हैं सबसे पहले कि वो काम नहीं बना तो क्या होगा। वहीं से नकारात्मक विचार आपके मन में आना शुरू हो जाते हैं, फिर वो काम सफल नहीं हो पाता है और आपको लगता है देखो मेरे मन में तो पहले ही आया था सफलता नहीं मिलेगी और नहीं मिली। तो बात यह है कि आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव होकर किसी भी काम की शुरुआत ना करें। जब भी घर में पूजा पाठ होती है, अच्छे से सब लोग घर के हर सदस्य मिल के पूजा पाठ करें। घर में कलह कलेश ना हो, आपसी सामंजस्य बिठा के रखें घर के सदस्यों के साथ। साथ ही जब भी पूजा पाठ हो घर के सभी लोग मिलकर साथ में पूजा करें और भगवान से भक्ति भाव बनाकर रखें। कभी भी उनके लिए बुरा भला ना कहें, अपशब्द ना कहें। घर में कभी कोई मेहमान आए उसको आप हमेशा अच्छे से उसकी मेहमान नवाजी करें, वो मेहमान खुश होकर जाना चाहिए। इस तरह से किसी के लिए भी आपके मुंह से अपशब्द नहीं निकलने चाहिए। आपके घर में पूजा स्थान पर अगर कोई सूखे फूल आप रखते हैं तो आप वो हटा दें, क्योंकि सूखे फूल वहाँ नहीं रखना है। इत्र का छिड़काव करें, सुबह शाम अच्छे से धूप बत्ती ज़रूर करें। घर के कोनों में कपूर और लौंग का धुआं करें अगर बहुत निगेटिविटी हो गई है तो। हर शनिवार को अपने घर के दरवाजे पर नींबू मिर्ची टांगें और इससे आपकी निगेटिविटी दूर होती है घर की। घर में जो भी जहाँ भी तुलसी का आपने पेड़ लगा रखा है वहाँ पर दिया ज़रूर जलाएं, उनकी पूजा करें। माता तुलसी जहाँ होती हैं वहाँ माता लक्ष्मी का निवास ज़रूर होता है, ऐसा बोलते हैं, उनका आशीर्वाद हमें मिलता है। तो घर में तुलसी का पौधा ज़रूर लगाएं और उनकी भी पूजा ज़रूर करें। ये अपने जीवन में छोटे-छोटे से उपाय करके आप माता रानी की कृपा पा सकते हैं। आपके घर में कोई कन्या का आगमन हो सकता है जिनके रूप में माता लक्ष्मी आपके घर आ सकती हैं। कोई भिक्षु अगर आपके दरवाजे पर आता है तो उसे खाली हाथ ना जाने दें। तो आप ध्यान रखें कि सावन का महीना चल रहा है, बहुत अच्छा है। दान पुण्य करने के लिए जितना बन पड़े उतना मदद कीजिए, जितना हो सके उतना मंदिर जाएं, पूजा पाठ करें, अपना ध्यान भगवान में लगाएं, पॉजिटिव रहें। अगर आप पॉजिटिव रहेंगे तो आप देखेंगे कि आपके कार्य भी धीरे-धीरे सारे बनना शुरू हो जाएंगे, आपके सारे बिगड़े काम बनने लगेंगे। माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होने वाली है। टैरो कार्ड बता रहे हैं आपका समय बहुत जल्दी बदलने वाला है। आपने सोचा भी नहीं, आपके जीवन में उतनी खुशियां आने वाली हैं। बस आपके मन में सभी के लिए अच्छी भावना हो। I hope आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता दी, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।